हेलो एवरीवन, मैं हूं Diksha और स्वागत है आपका मेरे चैनल Diksha's_perfectplate में। तो आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ भिंडी की रेसिपी, बहुत ही टेस्टी और चटपटी। तो मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ मसा, Dahi masala Bhindi की रेसिपी। बहुत ही अच्छी लगती है, आप इसको रोटी, पराठा, पूड़ी, इवन राइस के साथ भी इंजॉय कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं इसको कैसे बनाना है। तो सबसे पहले मैंने यहाँ भिंडी को लंबे लंबे साइज़ में कट कर लिया और उसको बीच में से slit कर लिया है और बिल्कुल अलग नहीं किया है, ये देखिए, बस थोड़ा थोड़ा सा मैंने इसे काट लिया है ताकि जो हमारा मसाला है वो अच्छे से भिंडी के अंदर तक चले जाए और भिंडी भिंडी जो है वो जल्दी कुक हो जाए। तो आप इसे छोटे साइज़ में भी कट कर सकते हैं। अब देखिए भिंडी मैंने काट के रख दी है। इसके बाद मैंने यहाँ दही दही लिया है एक बर्तन में। तो यहाँ ये लगभग दो बड़े चम्मच दही होगा, उसमें मैं एक छोटा चम्मच धनिया पाउडर ऐड कर रही हूँ, आधा छोटा चम्मच भुने हुए जीरे का पाउडर ऐड कर रही हूँ, आधा ही छोटा चम्मच Garam masala ऐड कर रही हूँ और एक छोटा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च ऐड कर रही हूँ। तो ये मसाले मैं दही के साथ मिक्स कर रही हूँ और इन मसालों को मैंने दही के साथ इसलिए डाला है ताकि जब हम दही को ग्रेवी में डालें तो वो फटे नहीं, मसालों की वजह से वो फटेगी नहीं, तो हमें बहुत इजी हो जाएगा ग्रेवी बनाना। तो इसको मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया और इसको मैं साइड में रख देती हूँ और आगे चलते हैं, देखते हैं क्या करना है। तो मैंने यहाँ पैन में मस्टर्ड ऑयल को लिया है और उसे गर्म कर लिया है अच्छे से। आप कोई भी ऑयल यूज़ कर सकते हो। और जब तेल गर्म हो जाए तो इसमें मैंने डाला है एक छो आधा छोटा चम्मच के करीब जीरा, और जैसे ही जीरा क्रैकल हो जाए जो मैंने भिंडी काट के रखी थी वो इसमें ऐड कर दी है। तो यहाँ मैं भिंडी को चलाऊँगी मीडियम टू हाई फ्लेम पे पकाऊँगी और तब तक जब तक ये 40 टू 60 परसेंट कुक ना हो जाए। तो भिंडी को हाई फ्लेम या मीडियम टू हाई फ्लेम पे ही कुक करना है और इसे बीच-बीच में चलाते जाएं वरना भिंडी जल जाएगी। तो इसे हमें तब तक कुक करना है जब तक भिंडी का जो कलर है वो थोड़ा चेंज ना हो जाए। इसे कुक होने में लगभग छः से सात मिनट आराम से लग जाएंगे। तो ध्यान रखिएगा फ्लेम हमारी हाई है तो इसे छोड़िएगा नहीं, थोड़ी थोड़ी देर में चलाते रहिएगा। तो ये देखिए हमारी जो भिंडी है उसका कलर हल्का सा चेंज हो गया है, लगभग छः सात मिनट इसे लग गए हैं। अब इसको मैं निकाल लेती हूँ एक बर्तन में और सेम उसी पैन में मैं थोड़ा सा ऑयल डालूँगी, ये देखिए। और ऑयल डालने के बाद इसमें मैं बहुत ज़रा सा जीरा डाल रही हूँ, एक चौथाई छोटे चम्मच से भी कम। और जीरा क्रैकल होने के बाद इसमें मैं डाल रही हूँ प्याज। तो ये एक बड़े बड़े प्याज को मैंने बारीक काट लिया है और उसके साथ में मैंने इसमें दो हरी मिर्च काट के डाली है slit करके, और इसको मैं थोड़ा सा कुक कर लूँगी। तो प्याज मुझे ज़्यादा ब्राउन नहीं करना है, बस इतना ही पकाऊंगी जितना जो प्याज है वो थोड़ी ट्रांसलूसेंट हो जाए, उसका कच्चा फ्लेवर जो है वो निकल जाए। तो इसको मैंने थोड़ा सा पका लिया है, ये देखिए। तो इसको मैं चलाते हुए ही पका रही हूँ, बहुत ज़्यादा इसका कलर चेंज नहीं करना है, हल्का सा कच्चापन इसका बस निकालना है। ये देखिए।
तो जो हमारी प्याज है वो थोड़ी सी भुन गई है, इसमें मैं डाल रही हूँ थोड़ा सा हल्दी पाउडर और इसको भी मैं अच्छे से पका लूँगी। तो आप अगर जिंजर और गार्लिक का पेस्ट या कुछ यूज़ करना चाहते हैं तो वो प्याज हल्दी से पहले इसमें ऐड कर सकते हैं, बट मैं इसमें नहीं ऐड कर रही हूँ। और हल्दी को हल, हल्का सा पका के इसमें जो मैंने दही का पेस्ट बनाया था, दही और मसालों का, वो इसमें ऐड कर दिया। तो ध्यान रखिएगा मैंने यहाँ जो फ्लेम है वो लो कर रखी है बिल्कुल, ताकि जो हमारे दही है वो फटे नहीं। आप चाहें तो यहाँ फ्लेम ऑफ भी कर सकते हैं और प्याज को हल्का सा ठंडा करके थर्टी सेकेंड्स में ठंडा करके उस पर उसके बाद इसमें दही ऐड कर सकते हैं। बट मैंने इसमें जो है बिना गैस को बंद किए ही दही ऐड कर दिया है, बस थोड़ा सा फ्लेम बिल्कुल लो कर दिया है। तो इसको मैं थोड़ा सा चला के ढक के पकाऊंगी जब तक इसमें से ऑयल जो है वो सेपरेट ना हो जाए। तो ऑयल सेपरेट होने में लगभग तीन से चार मिनट लग सकते हैं, तीन मिनट स्लो फ्लेम पे। तो ये देखिए यहाँ जो ऑयल है कैसे अच्छे से ऊपर आ गया है, ये देखिए कितना बढ़िया लग रहा है। और इसको मैं एक बार चला दूँगी और चलाने के बाद इसमें मैं ऐड करूँगी थोड़ा सा पानी। लगभग मैंने यहाँ आधा कप के करीब पानी डाला है इसमें। और इसको भी अच्छे से थोड़ा सा मिक्स करने के बाद एक बॉईल आने तक का वेट करेंगे। तो मैं पहले इसको मिक्स कर देती हूँ अच्छे से। आप चाहें तो यहाँ गर्म पानी का भी यूज़ कर सकते हैं, बट मैं नॉर्मल पानी का यूज़ कर रही हूँ। ये देखिए जो हमारी ग्रेवी है इसमें अच्छा सा बॉईल आ गया है। तो जो हमने भिंडी फ्राई करके रखी थी वो मैं इसमें डाल दूँगी। तो मैंने यहाँ सारी भिंडी डाल दी है। इसको मैं अच्छे से मिक्स करूँगी थोड़ा सा, ये देखिए। और इसको मिक्स करने के बाद इसमें मैं ऐड करूँगी थोड़ा सा नमक, क्योंकि हमने नमक अभी तक यूज़ नहीं किया है, डाला नहीं है अपनी सब्ज़ी में। तो मैंने एक छोटा चम्मच नमक डाला है, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं। और इसको मैं ढक के तब लगभग चार से पाँच मिनट तक कुक करूँगी, या जब तक जब तक हमारी भिंडी अच्छे से पक ना जाए और ग्रेवी थोड़ी गाढ़ी ना हो जाए। तो ये देखिए हमारी भिंडी अच्छे से पक गई है। एक बार मैं चेक कर लेती हूँ। और हमारी जो ग्रेवी है वो भी अच्छे से गाढ़ी हो गई है। ये देखिए, यस, भिंडी बहुत अच्छे से पक गई है। तो बस हमें इसकी ऐसी ही कंसिस्टेंसी चाहिए। अगर आप इसे राइस वगैरह के साथ एंजॉय करना चाहते हैं तो इसमें थोड़ा सा पानी बढ़ा सकते हैं, बट मैं इसे रोटी के लिए बना रही हूँ तो मैंने थोड़ा सा थिक रखा है इसको। तो यहाँ मैं इसको सर्व कर रही हूँ, ये देखिए। तो रेडी है हमारी दही मसाला भिंडी की रेसिपी। आप इसे ट्राई ज़रूर करिएगा और अगर आपको पसंद आए तो आपको पता ही है मुझ क्या करना है, कमेंट बॉक्स में बताना है आपको कि रेसिपी कैसी लगी। और वीडियो पसंद आई तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा और प्लीज़ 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 मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। हम फिर मिलेंगे एक नई वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय।